नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों आज आप सभी के साथ एक स्टॉक के बारे में A to Z detail share करने जा रहा हूं। स्टॉक का नाम है IEX यानी इंडियन एनर्जी एक्सचेंज। इस शेयर में आप सभी ने काफ़ी बड़ी गिरावट ऑलरेडी देखी है। मैं इस स्टॉक के पहले आपको प्राइस एक्शन के बारे में बता देता हूं सबसे पहले कि क्या प्राइस एक्शन है इस स्टॉक का। 139.95 यानी ऑलमोस्ट 140 का लेवल मान लेते हैं हम। 140 रुपए का भाव है इस शेयर का और इसका 52 वीक हाई 318 रुपीज है। मोर देन हाफ ये करेक्ट हो चुका है, यानी कि पचास मोर देन 50% ये स्टॉक करेक्ट हो चुका है। आप ये कह सकते हैं आधे से ज़्यादा गिर चुका है ये शेयर अगर ऊपर से देखें तो। इस शेयर में इतनी बड़ी गिरावट के बाद बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर्स ट्रैप हो गए हैं, फंस गए हैं और पूछ रहे हैं अब क्या करना चाहिए। तो अब क्या करना चाहिए उस पर बाद में आएंगे, पहले इस स्टॉक के बारे में डिटेल में जानकारी ले लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने IEX को ओपन कर लिया है स्क्रीनर पे। देखिए मैं कैसे कर रहा हूं वो आपको भी पता होना चाहिए ताकि आप भी कर सकें और अगले स्टॉक को देख सकें। तो सिंपली इस पे क्या है कि हमें मैक्सिमम नॉर्मल डिटेल्स बहुत इजीली प्रोवाइड हो जाती हैं। सबसे पहले स्टॉक का भाव 140, जैसा कि मैंने कहा। इस कंपनी के बारे में बताऊं तो Indian Energy Exchange is a power exchange licence by the Central Electricity Regulatory Commission CERC जिसे कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में, for spot trading in power, electricity and trading of renewable energy certificate and energy saving certificates. The main activity of the company is to provide an automated platform and infrastructure for carrying out trading in electricity units for physical delivery of electricity. तो ये कहीं ना कहीं इनका मेन काम है। चलिए बहुत अच्छी बात है, अब बढ़ते हैं आगे, कंपनी के बारे में देखते हैं। कंपनी का मार्केट कैप 12,500 करोड़ का है। करंट मार्केट प्राइस 140 का है, 52 वीक हाई 319 रुपीस का है, 52 वीक लो 139 का है, जो कि कल के सेशन में, फ्राइडे के सेशन में लगा है। वैल्यूएशंस पे आते हैं, प्राइस टू अर्निंग 40 का है and book value per share 7.67 rupees per share की बुक वैल्यू है। उसके सामने अभी कहाँ ट्रेड कर रहा है, 140, 20 टाइम्स पे अभी भी ट्रेड कर रहा है। बहुत महंगा शेयर है ये अभी भी, इतनी करेक्शन के बाद भी। आगे बढ़ते हैं, return on equity 48.6%, return on capital employed 63.3%। यही कारण है इस स्टॉक के वैल्यूएशंस का। इतना heavy return on equity, heavy return on capital employ है, इसी वजह से स्टॉक महंगा भी ट्रेड करता है, तो और आगे भी महंगा ट्रेड करेगा। डिविडेंड यील्ड 1.43% की है, जो कि ठीक मानूंगा, अच्छी मानूंगा। नेगेटिव और पॉजिटिव में देखें तो नेगेटिव दो चीजें हैं। पहला तो इसका वैल्यूएशन, जो कि बुक वैल्यू पर शेयर मैंने आपको बताया लगभग 20 टाइम्स की बुक वैल्यू पे ट्रेड करता है, और दूसरा debtor days have increase from 26.3 to 74.9 days, यानी डेटर डेज बढ़ गए हैं, कर्ज देते हैं तो ये वापसी उसके दिन बढ़ चुके हैं। अब अगर अच्छी चीजें देखें Company is almost debt free, बहुत अच्छी बात है यार, ये तो हमें मेन चीज देखनी चाहिए कंपनी में। Company has delivered good profit growth of 24.2% CAGR over last 5 year, बहुत अच्छी बात है। रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत तगड़ा है पिछले 3 साल का, 46.9% है, और दो और हैं, अब मैं पढ़ नहीं रहा सारे, बहुत बड़ी हो जाएगी video. Operating profit margin company more than 80% clock करती है और 86% तक क्लॉक करती है, और ये हाईएस्ट प्रॉफिट मार्जिन क्लॉक करने वाली कंपनी है बाजार में, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। प्रॉफिट की बात करें तो 2000 एंड मैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखता हूँ एंड 2015 से चेक करते हैं, 7 साल का डाटा देखते हैं। 2015 में 90 करोड़ का प्रॉफिट था, 16 में 100 का हुआ, 17 में 114 का, 18 में 132 का, 19 में 165 का, 20 में 178 करोड़ का एंड 21 में 213 करोड़ का, 22 में 303 करोड़ का। प्रॉफिट अच्छा जंप कर रहा है, लगभग सेम कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस है, 15 से 20% तक की जंप देखने को मिल रही है आपको, 14-15% की, और उसी रफ्तार से स्टॉक के प्रॉफिट में जंप आ रहा है। 2021 से 22 में थोड़ा ज़्यादा बड़ा जंप आ गया, लगभग 50% के समथिंग, बट दोबारा वो उसी रेशो में आ जाएगा, बढ़िया चल रहा है। रिजर्व्स 600 करोड़ के रिजर्व्स हैं, बोरोइंग्स 10 करोड़ की बोरोइंग्स है, तो बिल्कुल कर्ज मुक्त कंपनी है, बहुत अच्छी बात है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो F I I twenty point seven seven percent, D I I twenty one point six five percent, public के पास मैक्सिमम है, प्रमोटर्स है नहीं क्योंकि हाईली प्रोफाइल्ड मैनेजमेंट कंपनी है ये। अब हमें क्या क्या अच्छी चीज़ें मिली, हमें मैक्सिमम हर चीज़ अच्छी मिली, केवल एक चीज़ को छोड़ के कि कंपनी कहीं ना कहीं वैल्यूएशंस महंगे हैं। अब इस स्टॉक में क्या करना चाहिए ये आपके ऊपर मैं छोड़ता हूं। अगर मेरे से पूछा जाए तो मैं, मेरे को लगता है ये स्टॉक लेने वाला स्टॉक है, लॉन्ग टर्म होल्ड करने वाला स्टॉक है। शॉर्ट टर्म में जो गिरावट दिख रही है वो यहीं कहीं खत्म हो जानी चाहिए, अब यहाँ से दोबारा तेजी बननी चाहिए स्टॉक में। तो ये मेरी वीडियो IEX यानी इंडियन एनर्जी स्टॉक के एक्सचेंज के स्टॉक को लेकर, होप आपको वीडियो समझ में आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा देना ताकि मार्केट से रिलेटेड हर खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले। Thank you so much guys for watching this video.